Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ नवरात्रि व्रत से रिलेटेड एक और बहुत ही आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना तो आसान है और साथ ही में ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। आज के इस वीडियो में हम आपके साथ Apple की बर्फ़ी की रेसिपी लेकर आए हैं। इसे आप न केवल व्रत में बना सकते हैं, अगर आपके घर में कोई फंक्शन है, कोई फेस्टिवल है या फिर अगर आपका मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप इसे बहुत ही कम टाइम में, बिल्कुल कम झंझट में बना के रेडी कर सकते हैं। और इस बर्फ़ी की सबसे खास बात यह है कि अगर आप किसी को भी बनाकर इसे खिलाएंगे, कोई भी नहीं बता पाएगा कि आपने ये Apple से बनाई हुई है। ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर हमेशा की तरह आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं बनाए हैं तो ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना भी बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं और देखते हैं Apple की बर्फ़ी बनाने की रेसिपी। Apple की बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले ये एप्पल्स लिए हुए हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसके ऊपर के छिलके को हटा देना है। तो यहाँ पर हम इसके छिलके को हटा देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दोनों एप्पल्स के छिलके को निकाल कर अलग कर दिया है और अब हमें इन्हें कद्दूकस करना है। तो यहाँ पर आप बारीक वाले से या हल्का मोटी वाले से किसी से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसे कद्दूकस कर लूँगी। इसे चारों तरफ से गोल घुमाते हुए अच्छी तरह से कद्दूकस करें ताकि बीज का जो भाग है वो हमारा ना आए। बीज हमें नहीं लेना है, सिर्फ साइड्स के हमारे एप्पल्स को लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखिए कि अगर आप इस वक्त बना रहे हैं बर्फ़ी तो आप इसी वक्त Apple को ग्रेट करें, वरना अगर आप बहुत पहले कर देंगे तो हमारा जो Apple है वो ब्लैक हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। तो हमारा Apple रेडी है। अब हम फटाफट से इसे अपनी बर्फ़ी बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक पैन लिया हुआ है और इसमें हम सबसे पहले घी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें घी का इस्तेमाल करना है। एक तो हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं और सेकेंडली क्योंकि ये एक बर्फ़ी है तो इसमें अगर आप घी का इस्तेमाल करेंगे तो ही इसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा हम इसमें अपना Apple डाल देंगे जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि हमें इस प्रोसेस में पूरे टाइम अपना फ्लेम जो है वो लो टू मीडियम ही रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इस बर्फ़ी को बना करके और रेडी करना है। तो यहाँ पर हमें इसे अच्छे से भून लेना है जब तक इसका सारा जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है और बीच बीच में चलाते हुए भी इसे अच्छे से भून लेना है। फ्रेंड्स, जब तक हमारा Apple भून रहा है तब तक हमने यहाँ पे ये मूंगफली लिए हुए जिसे मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। इसका हमें पाउडर बना के रेडी करना है जो हम आगे बर्फ़ी के लिए यूज़ करेंगे। तो मैं उसका पाउडर बना ले रही हूँ और तब तक के लिए हम अपने Apple को भी अच्छी तरह से भून लेंगे। फ्रेंड्स, इस बर्फ़ी की एक ख़ास बात यह है कि इसे बनाने में आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही कम टाइम में बन के रेडी हो जाता है। और अगर आप व्रत करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी और बहुत ही आसान रेसिपी है, आपको एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो यहाँ पर हम अपने Apple को पकने देते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपने Apple को अच्छी तरह से भून लिया है। मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भुना और इसका जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर था वो सारा ख़त्म हो चुका है। इस टाइम पर मैं इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच। ये इसमें बहुत ही अच्छा लगता है और इसे डाल के इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपको केसर का फ्लेवर पसंद है तो। इसके अलावा हम इसमें शक्कर ऐड कर देंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दें। मैंने यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पाँच से छः चम्मच इसमें ऐड कर दिया है। आपको मीठा कैसा पसंद है, ज़्यादा कम, जैसा आप अपनी बर्फ़ी को बनाना चाहते हैं आप अपने अनुसार उसमें शक्कर ऐड कर दें। तो फ्रेंड्स, बस शक्कर डाल करके और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसी टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे मूंगफली का पाउडर जो हमने बना के रेडी किया है। यहाँ पर हमें मूंगफली का बिल्कुल बारीक पाउडर बना करके तैयार करना है और बस इसे डालकर इसमें अच्छे से मिला देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस बर्फ़ी को और भी ज़्यादा डिलीशियस बनाना चाहते हैं तो आप इसमें नारियल की बुरादे का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, मावा का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हमारी बन के रेडी होती है। लेकिन आज मैंने इसे बिल्कुल सिंपल तरीके से, बिल्कुल कम सामग्री में आप इसे कैसे बनाएं इसकी रेसिपी मैं बता रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें बिल्कुल कम से कम चीज़ें ऐड की हैं जो कि सभी के घर में अवेलेबल होती है। तो यहाँ पर बस इसे थोड़ी देर के लिए और पकाया और अब हमारा ये जो मिक्स है बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और यहाँ पे मैंने एक ट्रे लिया हुआ है जिसमें हम ऑयल से ग्रीस करेंगे। हम इसी में अपनी बर्फ़ी को रेडी करने वाले हैं। तो यहाँ पे इसे घी से अच्छे से ग्रीस कर देंगे ताकि हमारी बर्फ़ी को निकालने में कोई दिक्कत ना हो। और इसके बाद हमने जो अभी मिक्स रेडी किया वो हम इसमें डाल करके और इसमें अच्छे से फैला देंगे। हमें इस बर्फ़ी को ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, हमें इसे हल्का मोटा ही बनाना है। तो इसे ज़्यादा पतला नहीं फैलाएंगे, हल्का इसे थिकनेस में ही फैला कर रेडी करेंगे। और यहाँ पे एक स्पून की मदद से इसके ऊपर के भी सरफेस को अच्छी तरह से प्लेन कर देंगे ताकि हमारी बर्फ़ी बिल्कुल अच्छे से सेट हो। तो यहाँ पर इसे अच्छी तरह से मैंने फैला दिया है और अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये बादाम ऐड कर दिया है फ्रेंड्स, ये इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसे डाल करके हमें इसे हल्का सा प्रेस कर देना ताकि अच्छे से बर्फ़ी में सेट हो जाए। और अब हमें इसे रख देना है लगभग एक से दो घंटे के लिए ताकि हमारी बर्फ़ी अच्छी तरह से सेट हो जाए। अगर आप चाहें तो इस मिश्रण को हल्का ठंडा करके और उसके बाद आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं अगर आप इसे जल्दी सेट करना चाहती हैं तो। तो हम इसे सेट होने के लिए रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसे लगभग दो घंटे के लिए रखा और अब हमारी जो बर्फ़ी है वो सेट होकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम अपने बर्फ़ी को कट कर लेंगे। यहाँ पर आप अपने मनपसंद के शेप में इसे कट कर सकते हैं, जितना बड़ा या छोटा आप अपनी बर्फ़ी को रेडी करना चाहते हैं। बहुत ही सॉफ्टली ये कट हो रही है, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें अगर आपने अभी तक Apple की बर्फ़ी बनाकर तैयार नहीं की है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है और मेरी गारंटी है कि अगर आप अपने घर में किसी को भी बनाकर खिलाएंगे कोई भी नहीं बता पाएंगे कि आपने ये Apple से बनाकर तैयार किया है। बस सभी बातों का आप ध्यान रखिए और आपकी बर्फ़ी भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होगी। तो हमारी Apple की बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और हेल्थी बर्फ़ी बन के तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप इसे व्रत के लिए भी बना सकते हैं, नॉर्मल डेज पे भी अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो आप बना सकते हैं। अगर आपके घर में कोई ओकेशन है, कोई फेस्टिवल है तो भी आप इसे बना के रेडी कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। I hope आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई हो। अगर आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें और ऐसी और मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में इस रेसिपी को जितना हो सके अपने सभी फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि इस नवरात्रि वो भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकें। Thank you so much for watching this video. Stay happy, stay healthy and stay connected.